तो ही वाट्सप गाई देश प्रीद विश्वास यू वाचिंग प्रिट स्टूडियो तो शौमी ने लॉंच कर दिया आप नया फोन जो कि जो कि मिलते थे सिमलर तू रेड्मी नोट फाइब प्रो के जैसे उसमें कुछ भी नया नहीं था उसमें सिर्फ आपको नोच देखने को मिलती थी लेकिन वह भी बड़ी सी नोच जो की काफी भद्धी लगती थी इसलिए मेरे चैनल पर आपको कोई भी वीडियो देखने को नहीं मिले होगे रेविट में रेच्ट सिक्स के बारे में लेकिन शामी ने अपने नया सब बर्ण लॉंच किया जिसका नाम है रीडमी जी आ आप रेडमी का पहला फोन व्लॉंच हो जो का रेट में नोट 7 जो कि कटी किलर फोन है बिया तुकि किलर वोन है आपको दूम आपको देख को मिलता है और ग्रोशी डिज़ायन को मिल जाता है इसमें आपको बैक साइट भी आपको कलर वेरियंट मिल जाएंगे काफी सारे तीन कलर में यह फॉन आएगा पिम ब्लैक का और ब्लू कलर का चोकि काफी काफी ज़्यादा अच्छा होने वाला है इसके लुक्स एक नंबर है भाई इसके लुक्स एक्तम प्रीटी हैं बिलकुल आपको चमझाएगा फॉन के आज के राइम पर ग्लॉसी पॉन्स का ट्रेंट चल चुका है तो शौमी का एक अच्छा गदम है स्टेली अलुमिनियम जो फ्रेम देते थे वो लो उसे हटके ग्लॉसी ग्लास डिजाइन भी दिया है लोने इस पर और आगे की बात का है आगे आपको देखने को मिल जाता है बॉटर रॉड नौच जो की काफी ज़्यादा अच्छा देखने को में लगता है और इसकी सारी चीजें हैं जो की बहुत अच्छी सी है लुक्स वाइस तो ग्रेट लगता है और सबसे अच्छी बात कहूं जो इस पाउन में आपको देखने को मिल जाता है यूस्वी टाइप-C जो की इस प्राइज रेंग में काफी ज़्यादा अच्छा होने वाला है क्या है कि श इसको पाउन आपको देखने को प्राइज रहा है नहीं मिलती है कि और पाथ करें पीछे केंड कर दिया है वह शिस्वां में कते हैं है तो 48 Megapixel जी हां 48 Megapixel का primary rear camera मिल जाता है और दूसरे की बात करें तो depth sensor दिया गया से 5 Megapixel का जो कि आने वाला है Samsung के sensor के सांथ जो काफी ज़्यादा है डाले वाला है जिसके aperture होगा 1.8 जो कि नाइट में भी आपको अच्छी quality TV के video and photos दे सकता है और बात करें आगे की आगे आगे आपको मिल जाता है 13 Megapixel का camera जैसे के previous variant की बात करें आप आपको देखने को मिल जाता है तो आपको 20 Megapixel का camera लेकिन आपको 13 Megapixel का camera करती है जो कि अच्छी बात है क्योंकि फ्रंट का camera उतना यूजज नहीं होता है ज्यादा Megapixel की जरूद में पड़ती क्योंकि आप जब भी photos लेते हैं तो कभी धूरी से लेते हैं तो उसमें ज्यादा Megapixel की जरूद भी नहीं पड़ती है तो सही है Xiaomi का phone और बात करें इसमें क्या क्या है इसके processor की बात करते परफोर्मेंस की बात करते हैं आपको देखने को मिल जाता है इसमें Snapdragon 660 प्रोसेजर जो की है क्लॉक्ट है क्लॉक्ट है इसमें आपको 2.2 GHz जो की काफी ज़्यादा अच्छा होने वाला है सीरीज में लेकर आगे आपको देखने को मिल सकते हैं उसके दो तीन महीने के तो एकदम बहतरी चले क्योंकि इसका यूई बहुत क्लीन रहता है शार्प रहता है और चलाने में भी अच्छा रहता है ठीक है बात करें इसको Android बर्जान की तो Android बर्जान में आपको देखने को वेन लेगा भाई आपको Oreo के साथ आजाता है MIUI 9 के साल तो बात करें आपको बात करें इसकी चार्जर की तो चार्जर में आपको मिल जाता 4.0 का कोई चार्जर मिल जाता है क्योंकि आप इससे fast चार्जर भी कर सकते हैं जो कि बहुत अच्छी बात है ये complete package है Redmi Note 7 के रूप में आपको तो मैं requirend करूंगा कि आपको लोगों को बेट करना चाहिए इस फ कर लेते कौन-कौन से वेरियंट आने से वाले हैं 3GB RAM और 32GB storage के साथ आने वाला एक वेरियंट जिसकी प्राइज होगी लगभग चाइना के साब से 10,000 रुपए और दूसरा वेरियंट होने वाला है 464 का जिसकी प्राइज होने लगभग 12 या 13,000 रुपए तीसर वेरियंट इस प्राइज रेंड में कपचा कर चुका है अपना तो यह काफी साथ अची चीज है शामी की तरफ से क्योंकि इसके फैल्स बहुत दिरों से बिकरार थे से फोन के लिए कि जो तबाही मचाते हैं तो शांती साथ आपको यह वीडियो अच्छे आगे तो लाइक कर देना श शुक्रिया तो